हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी कि आप हल्दी से अपने बाल कैसे काले कर सकते हैं। आजकल बहुत ही छोटी उम्र में बच्चों के या बड़ों के जो बाल हैं वो जल्दी सफ़ेद होने लगते हैं। बहुत ही आसान तरीका है बालों को काला करने का। चलिए मैं बताऊंगी कैसे करते हैं। तो सबसे पहले हम तवा लेंगे और तवे को अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे और साथ ही यहाँ पे हम लेंगे हल्दी। तो तवे को गर्म करने के बाद इसमें मैं दो चम्मच के करीब हल्दी डाल दूँगी। हल्दी हमारे बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है और हल्दी को हम जैसे ही तवे पे डालेंगे, गैस का फ्लेम यहाँ पे हम हाई और मीडियम के बीच में रखेंगे और हाई और मीडियम फ्लेम पे ही हम हल्दी को अच्छी तरह से भून लेंगे। और हल्दी को हम तब तक भूनेंगे जब तक हल्दी का जो रंग है वो अच्छी तरह से काला ना हो जाए। और हल्दी को भूनते वक्त इसमें हम बिल्कुल भी कोई तेल नहीं डालेंगे। तो ये देखिए हल्दी का थोड़ा सा जो रंग है वो बदल चुका है और इसमें अब हम कॉफ़ी डालेंगे। तो एक चम्मच के करीब इसमें हम कॉफ़ी डाल देंगे और कॉफ़ी और हल्दी को हम एक साथ मीडियम फ्लेम पे तवे के ऊपर अच्छी तरह से भून लेंगे। तवे के ऊपर याद रखें बिल्कुल भी कोई भी तेल मत डालें। जैसे जैसे हल्दी और कॉफ़ी को हम भूनते जाएंगे इसका जो रंग है वो काला होता जाएगा। तो ये देखिए आप देख सकते हैं इसका जो कलर है वो चेंज होना शुरू हो चुका है। लगातार इसको हम चलाते हुए इस तरह से काला होने तक भून लेंगे। तो ये देखिए हमारी जो हल्दी है वो अच्छी तरह से काली हो चुकी है। तो अब हम गैस का फ्लेम यहाँ पे बंद कर देंगे और बंद करके गरम तवे के ऊपर ही एक दो मिनट तक इसको हम अच्छी तरह से और सिकने देंगे। तो ये देखिए बहुत ही ज़्यादा बढ़िया कलर आ चुका है। थोड़ी देर इसको हम ठंडा करेंगे। तो अब हम यहाँ पे एक बाउल लेंगे और साथ ही छन्नी लेंगे और अब हमने जो हल्दी और कॉफ़ी को भूना है उसको हम इस तरह से छान लेंगे अच्छी तरह से। तो ये लीजिए हमारा बालों पर लगाने के लिए जो हल्दी और कॉफ़ी का जो पाउडर है वो बनकर तैयार हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, तो अब हम यहाँ पे एक बाउल और ले लेंगे। तो उसमें अब हम दही डाल देंगे। दही हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, ये बालों को बहुत ही ज़्यादा मुलायम करती है। तो यहाँ पे हम चार से पाँच चम्मच के करीब दही लेंगे और साथ ही इसमें आप जो भी तेल वगैरह यूज़ करते हैं बालों पे लगाने के लिए थोड़ा सा इसमें तेल डाल दें और साथ ही इसमें हमने जो हल्दी और कॉफ़ी भुनी है दो चम्मच हम इसमें डाल देंगे और डालकर अच्छी तरह से मिलाएंगे। तो ये लीजिए बालों पर लगाने के लिए हमारी घर पर मेहंदी बनकर तैयार हो चुकी है। आप इसको बालों की जड़ों पर अच्छी तरह से लगाइए, देखना बाल बहुत ही ज़्यादा काले हो जाएंगे। तो आप इसको हफ्ते में दो या तीन बार अपने बालों पर ज़रूर लगाएं। तो होप करती हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगेगी। अच्छी लगे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना मत भूलिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।